Hey guys, welcome to our channel Invaluable Greenery. तो मैं आ गया हूँ आपके लिए एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो को लेकर। सो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। आप सब मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी पेज आपको वीडियो में शो हो रहा है एंड प्रोफाइल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, वहाँ से आप जाकर मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Plant related problems and queries के लिए आप मुझे डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हैं। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। बहुत सारे लोग वीडियो का टाइटल पढ़कर ही समझ गए होंगे कि आज वीडियो किस टॉपिक पर होने वाला है। सो, ये हैं मेरे कुछ गुलदाउदी या क्रिसेंथेमम्स के प्लांट्स जिन्हें मैंने अगस्त, जून या सितंबर के मंथ में प्रोपगेट किया था। इनकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छे से निकल कर आई है और जो मेरे प्लांट्स थे जिनसे मैंने कटिंग्स ली थी वो लगभग वन ईयर से टू ईयर पुराने हैं, जिनको मैंने अपने गार्डन में लगाया हुआ है। वो उनकी कटिंग्स मैं हर ईयर पर कर देता हूँ, सो वो बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। मैं उन्हें भी आपको वीडियो में दिखा दूँगा। तो ये मेरे कुछ गुलदाउदी के प्लांट्स हैं जिन पर जो बड फॉर्मेशन है वो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से निकल कर आई है और सभी जो स्टेम्स हैं उनमें बहुत ही अच्छे से बड्स आ रही है। और मैं अपने कुछ गुलदाउदी के प्लांट्स आपको ये भी दिखा देता हूँ जिन्हें मैंने कटिंग से अभी बहुत ही जल्द प्रोपगेट किया है, जो उसकी वजह से इनकी ग्रोथ अभी बहुत अच्छे से नहीं चल रही है। बट इन प्लांट्स पर जो बड फॉर्मेशन है वो स्टार्ट हो गई है, जिस वजह से जो इसमें फ्लावर्स हैं वो बहुत ही अच्छे से निकल कर आ रहे हैं। इस प्लांट पर फ्लावरिंग हो चुकी है, मैंने इसकी कटिंग दोबारा कर दी है जिससे इस पर न्यू ग्रोथ जल्द से जल्द आ सके। सो, इस तरह से कुछ मेरे गुलदाउदी के प्लांट्स पर फ्लावरिंग हो रही है, आप देख सकते हैं। इसे मैंने कटिंग से ही लगाया हुआ है इन सभी प्लांट्स को। और इनके जो मदर प्लांट्स हैं वो थोड़े से ओल्ड हो चुके हैं, लगभग वन से टू ईयर पुराने, जिनकी वजह से जो उनके फ्लावर्स हैं वो बहुत ही बिग साइज़ के होते हैं। इस वजह से जो इन पर फ्लावर्स आ रहे हैं वो भी थोड़े बिग साइज़ के हैं। सबसे पहले आपको अपने क्रिसेंथेमम या गुलदाउदी के प्लांट्स पर वर्मी कंपोस्ट, काउ डंप या फिर डीएपी, ये तीनों ही ऑप्शनल हैं। आपके पास जो अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। पर प्लांट 50 ग्राम आप अप्लाई कर सकते हैं हर 15 डेज़ में। एंड आप इन तीनों की जगह पर मस्टर्ड केक का जो पाउडर है उसका लिक्विड फॉर्म में भी आप बनाकर दे सकते हैं, जिसका रिज़ल्ट आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। एंड इन प्लांट्स की जो सॉइल है वो एकदम वेल ड्रेन एंड पोरस होनी चाहिए। जितनी सॉफ्ट सॉइल होगी ये प्लांट्स उतने ही अच्छे से ग्रो करेंगे, बिकॉज़ इनकी रूट्स बहुत ज़्यादा डीपली नहीं होती हैं, अपर सरफेस पे ही होती हैं। अगर आप इन प्लांट्स पर लिक्विड फॉर्म में या पाउडर फॉर्म दोनों ही कोई भी आप एक चूज़ करके अपने प्लांट्स पर हर 15 डेज़ में अप्लाई करेंगे तो इन प्लांट्स पर फ्लावरिंग बहुत ही अच्छे से निकल कर आएगी। एंड अगर आपके पास मस्टर्ड केक का पाउडर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं पाउडर फॉर्म में। एंड आप इन प्लांट्स पर डीएपी का भी यूज़ कर सकते हैं। सो कुछ इस तरह से डीएपी।
मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने अभी वर्मी कंपोस्ट का यूज़ किया है, इस वजह से मैं अपने प्लांट्स पर डीएपी अप्लाई नहीं कर सकता। बट आप इनमें से किसी एक चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, आपको रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। एंड आप सभी विंटर प्लांट्स की जो सॉइल है वो आप जितनी well drained and porous prepare करेंगे, आपके जो विंटर प्लांट्स पर फ्लावरिंग है वो बहुत ही अच्छे से निकल कर आएगी। एंड आप सभी विंटर प्लांट्स पर DAP and cow dung, vermi compost and सबसे बेस्ट आपको फर्टिलाइज़र मिलेगा मस्टर्ड केक का पाउडर। आप मस्टर्ड केक पाउडर का लिक्विड फॉर्म भी बनाकर अपने प्लांट्स पर अप्लाई कर सकते हैं। आप उसका लिक्विड फॉर्म बनाने के लिए दस ग्राम पंद्रह लीटर पानी में डाइल्यूट करके आपको थ्री टू फोर डेज़ के लिए छोड़ देना है किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर उस पर मक्खी या मच्छर ना लगे एंड जहाँ पर सनलाइट की रिक्वायरमेंट थोड़ी कम हो, उस प्लेस पर आपको उस फर्टिलाइज़र को रख देना है एंड आफ्टर थ्री या फोर डेज़ के बाद आपको अपने प्लांट्स पर अप्लाई करना है, जिसका रिज़ल्ट आपको देखने को बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। सो, मैंने इन प्लांट्स पर भी इनकी गुड़ाई करके इन पर कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट अप्लाई कर दिया है, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। एंड उसके बाद हम लोग अपने प्लांट्स पर कर देंगे वाटरिंग एंड उसके बाद मैं आपके साथ कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट डिस्कस करूँगा। वाटरिंग का आपको इन प्लांट्स पर बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा। अगर ओवर वाटरिंग हो जाती है तो आपके प्लांट्स पर मिली बग्स का अटैक भी हो सकता है एंड स्पाइडर माइट्स का भी अटैक बहुत ज़्यादा होता है इन प्लांट्स पर। सो आपको इन पर जो वाटरिंग है वो बहुत ज़्यादा देख कर करनी होगी। अगर सॉइल पहले से ही वेट है, गीली है, सो आपको वाटरिंग नहीं करनी है। वाटरिंग आपको ड्राई हो जाने पर ही करनी है। वाटरिंग आपको सॉवर फॉर्म में करनी है ताकि जो लीव्स हैं उन पर कुछ डस्ट वगैरह जो जम जाती है विंटर की ओस की वजह से, फॉग की वजह से, सो वो भी रिमूव हो जाएगी। सो कि इस तरह से मैं अपने प्लांट्स पर वाटरिंग करता हूँ, आप देख सकते हैं। इसी तरह आपको भी अपने प्लांट्स पर वाटरिंग करनी है। देन उसके बाद मैं ले चलता हूँ आपको अपने गार्डन पर। वहाँ पर भी मैंने कुछ गुलदाउदी की कटिंग्स प्रोपगेट की थी, जिनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी चल रही थी, बट उन पर कुछ इस तरह से अपिट्स, जिन्हें बहुत सारे लोग ब्लैक बग्स भी बोलते हैं, उनका अटैक हुआ है, जिस वजह से जो हमारे प्लांट की कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है एंड बर्ड्स और लीफ बहुत अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पा रहे हैं। कुछ इस तरह से सिकुड़ से गए हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। कुछ बहुत ही ज़्यादा इंसेक्ट्स का अटैक हुआ है, जिस वजह से जो प्लांट की ग्रोथ थी वो एकदम ही रुक गई है। वीडियो बनाने का मेरा मेन मोटिव यही था, बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि इनके अटैक से अपने प्लांट्स को कैसे बचाएँ। सो, इस तरह से कुछ आपको सीड शॉप पर इस तरह से फास्टर इंसेक्टिसाइड मिल जाएगा। सो आप उसको लाकर अपने प्लांट पर अप्लाई कीजिए। मैंने इसका यूज़ केवल सेवन डेज़ के सेवन टू सेवन डेज़ में किया एक लीटर पानी में आपको पाँच से दस एम एल डाइल्यूट करके एक दो मिनट के लिए छोड़ देना है। उसके बाद आपको स्प्रे फॉर्म में अपने प्लांट पर अप्लाई करना है। इसका रिज़ल्ट आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। फ़र्स्ट बार में ही आपको जो इंसेक्ट्स है वो सारे रिमूव हो जाएँगे एंड सेकेंड अटेम्प्ट आपको तब करना है सेवन डेज़ के बाद, ताकि जो दोबारा से ब्लैक हेड्स ब्लैक बर्ड्स लगने लगते हैं वो दोबारा से रिमूव हो जाएँगे। सो, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye take care happy gardening.